आप सुन रहे हैं समाचार एजंसी आफ इंडिया की साई न्यूज में आडियो बुलेटिन नमस्कार ये समाचार एजंसी आफ इंडिया है अब आप साई न्यूज की समाचार शंकला में सुम्वार आठ जमरी दो हजार चौबीस का राश्ट्रिय आडियो बुलेटिन सुनिए बिल्किस बानो एक बार फिर चर्चा में है अदालत से उन्हें एक बार फिर नियाय मिल गया है सुप्रीम कोर्ट ने बिल्किस बानो मामले के 11 दोशियों को जेल से रहा करने का गुजरात सरकार का फैसला रद कर दिया है गैंगरेप और साथ लोगों की हत्या के सभी दोशी एक बार फिर कानून के शिकंजे में आ गए सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस बीवी नागतना की बेंच ने फैसला सुनाते हुए कहा दोशियों की सजा माफी का फैसला गुजरात सरकार नहीं कर सकती दोशियों को महाराश्ट्र में सजा मिली थी इसलिए रिहाई पर फैसला देने का अधिकार भी महाराष्ट्य सरकार का है जम्वरी 2008 में मुंबई की CBI Special Court ने बिल्किस बानों के दोशियों को उम्रकैद की सजादी थी 14 साल के बाद 15 अगस्त 2022 को गुजरात सरकार की माफी नीती के तहित सभी दोशियों को गोथरा कारागार से रिहा कर दिया गया दोशियों के नाम राधेशाम शाह, जस्वंत नाई, गोविंद नाई, शैलेश भट, विपिन चंदर जोशी, राजु भाई सोनी, केशर भाई वहानिया, प्रदीप मोडिया, बाका भाई वहानिया, मितेश भट और रमेश चांधना है बिल्किस बानो गैंगरेप, उनके परिवार के साथ सच्सों की हत्या मामले में सुमवार को सुप्रीम कोर्ट ने महित्वपूर्ण फैसला सुनाया शीर शदालत ने इस मामले से जुड़े 11 दोशियों को माफी देने के गुजरात सरकार के फैसले को रद कर दिया सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब सभी आरोपियों को दो सप्ता के भीतर सरेंडर करना होगा बांगलादेश के राष्ट्रिय चुनावों में शांदार जीत दर्ज करने के बाद शेक हसीना पांचवी बार देश की प्रधा मंतरी बनने के लिए तेयार है प्रधा मंतरी नरेंदर मोदी ने सुमवार को शेक हसीना से फोन पर बात चीत की और उन्हें चुनावी जीत की बधाई दी प्रधा मंतरी शेक हसीना से बात की और संसदिय चुनावों में लगातार चौथी बार एतिहासिक जीत पर उन्हें बधाई दी मैं बांगलादेश के लोगों को भी सफल चुनाव के लिए बढ़ाई देता हूँ हम बांगलादेश के साथ अपनी साज़िदारी को और मजबूत करने के लिए प्रतिबध है प्रधा मंतरी नरेंद्र मोदी के खिलाफ मालदीव के मंतरियों की अपमांजनक टिपणियों के बाद दोनों देशों के बीच राजनेक तनाव बढ़ गया है अब भारत के दोस्त इसरायल ने भी मालदीव को आईना दिखाते हुए लक्षद्वीब की प्राकृतिक खुबसूर्ती की जमकर सराहना की है साथ ही उसने लक्षद्वीब को लेकर एक बड़ा ऐलाम भी किया है इसरायल ने कहा है कि वह इसकेंद्र शासित प्रदेश में कल से समुद्री पानी को साफ करने के प्रोजेक्ट पर काम शुरू कर देगा अयोध्या में रामला की प्रान प्रतिष्ठा के पहले प्येम मोदी ने जन्ता से स्वच मंदर अभियान का हिसा बनने की अपील की है 14 जम्री को मकर संक्राती के दिन से शुरू होने वाले इस अभियान में हर स्थान के हर मंदिरों में लोग जाकर सफाई करेगे 14 जम्री से 22 जम्री तक चलने वाले इस अभियान में हर बड़े से लेकर छोटे मंदिरों में सफाई की जाएगी मंदिर अभियान पर जोर देते हुए प्येम मोदी ने कहा है कि प्रभुश्री राम हम सभी के है भगवान राम जबा रहे हैं तो हमारा एक भी मंदिर एक भी तीर्थक्षेत्र गंदा नहीं होना चाहिए उन्होंने कहा कि देश भर के लोगों से मेरी प्रार्थना है कि भवे राम मंदिर के निर्मान के निमित मकरसंकरान्ती के दिन से चोटे मोटे सभी तीर्थस्थलों पर स्वच्छता का बहुत बड़ा अभियान चलाना चाहिए। ये समाचार Agency of India है। आप सुन रहे हैं, साइन्यूस की समाचार श्रंखला में सुमवार 8 जमरी 2014 का राश्ट्रिय ओडियो बुलेटिन। प्रधामंतरी श्री नरेंदर मोदी ने आज वीडियो कॉंफरेंसिंग के माध्यम से विक्सित भारत संकल प्यात्रा के लाभार्थियों से बातचीत की। केंद्रिय मंत्रियों, सांसदों, विधायकों और स्थानिय स्थर के प्रतिनिधियों के साथ पूरे देश से हजारों विक्सित भारत संकल प्यातरा लाभार्थी इस कारेक्रम में शामिल हुए प्रता मंत्री से बाचीत के दौरान 36 गड़ के कांकेर के एक किसान परिवार से संबंध रखने वाली महिला श्रीमती भूमिका भुआराया ने बताया कि वह अपने गाव में 29 वंधन समुहों में से एक में सचिव के रूप में काम करती हैं और उन्होंने वंधन योजना, ऐसे अनुभव से सरकार को लोगों के लिए काम करने में काफी हद तक मजबूती मिलती हैं प्रधा मंत्री ने उनसे समय पर राशन की उपलब्धता के बारे में भी जांकारी ली उत्कसुक होकर प्रधा मंत्री ने श्रीमती भूमिका से सरकारी योजनाओं के बारे में उन प्रधा मंत्री ने गाव के अन्य निवासियों से भी अपने बच्चों की शिक्षा में निवेश करने का आग्रह किया। भारतिय रिजर्व बैंक ने दो हजार रुपे के नोट को बदने को लेकर एक बड़ा अपडेट दिया है। भारतिय रिजर्व बैंक ने कहा है कि चलन से वापस लिये जा चुके दो हजार रुपे के नोट पोस्ट ऑफिस की मदद से भी बदले जा सकते हैं। रिजर्व बैंक ने अपनी वेबसाइट पर अक्सर पूछे जाने वाले सवालों, FAQ, के एक समू में कहा कि लोग अपने बैंक अकाउंट में राशी प्राप्त करने के लिए किसी भी पोस्ट ऑफिस से उसके 19 ऑफिस में से किसी को भी 2,000 रुपे के नोट भेज सकते हैं। ऐसे में अगर आपके घर में अभी भी 2,000 के नोट जमा हैं और आप इसे बदवाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको अब सिर्फ एक एप्लिकेशन फॉर्म भरना होगा जो की आपको ऑनलाइन उपलब्ध है। इसके बाद नोटों को पोस्ट ऑफिस की किसी भी सुविधा से RBI के ऑफिस को भेजना होगा। जानकारी के मुताबिक, फॉर्म RBI की विबसाइट पर उपलब्ध है। दरसल, 2,000 रुपे के नोट बदने के लिए RBI के क्षेत्रिय कार्यालियों में अभी लोगों की कतारे लग रही हैं। जिसे देखते हुए केंद्रिय बै गरिमा तक नोट बदल सकता है या जमा कर सकता है। लक्षद्वीब के प्रशासक प्रफुल खोड़ा पटेल ने कहा है कि मालदीव के तीन मंत्रियों की प्रधा मंत्री नरेंदर मोदी के खिलाफ अपमान जनक टिप्णी भारत की गरिमा को भी चुनौती है। उन्होंने क पूर्व मंत्री सत्यंद्र जैन को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। अगले आदेश तक उनकी अंतरिम राहत बरकरार रहेगी। मामले में अगली सुमवाई मंगलवार को भी जारी रहेगी। सत्यंद्र जैन की ओर से अभिशेक मनु सिंगवी कोर्ट में दलील जारी रखेंगे. सत्यंद्र जैन की जमानत अर्जी पर जस्टिस बेला माधुरे त्रवेदी और जस्टिस पंकज मिथ्थल की पीठ के सामने सुम्माई हुई. गुजरात में दस्वे वाइबरेंट गुजरात ग्लोबल समिट की पूरी तेयारियां हो गई है. यह शिकर समेल एजनसी ऑफ इंडिया है. आप सुन रहे हैं, साइन्यूस की समाचार श्रंखला में सुम्मार आठ जम्मरी दो हजार चौबीस का राष्ट्रिय ओडियो बुलेटिन. किंद्रिय वानिज एवं उद्योग, उभ्भोकता मामले, खादे एवं सार्वजनिक वितर्न और वस्त संबोधन में उन्होंने भारत के विवित खादे उद्योग की प्रशनसा की और वैश्विक बाजारों को लुभाने की इसकी क्षमता पर जोर दिया. सतीश कुमार ने पांच जम्मरी, दो हजार चौबीस को रेल मंत्राले में रेलवे बोर्ड में सत्सयर, ट्रैक्शन इंजिनियर सेवा के 1986 बैच के अधिकारी हैं. श्रीकुमार मार्च, 1988 में भारतिय रेलवे में शामिल हुए और उनके पास 34 वर्शों का समरिध अनुभव है. MTRS, रेलवे बोर्ड में शामिल होने से पहले वे उत्तरमध्य रेलवे, प्रयागराज में महाप्रबंधक के रूप में काम कर चुके हैं. वहीं 1987 बैच की भारतिय रेलवे कार्मिक सेवा, IRPS, अधिकारी और लेवल सोला पैनल में शामिल IRMS अधिकारी सुश्री अरुना न स्टाफ के रूप में और फर्वरी, 2022 से मई, 2023 तक रेलवे बोर्ड में प्रधान कारेकारी निदेशक स्टाफ के रूप में कारे रती ती श्रीलंका में वर्ष 2023 में परिटन के स्रोत बाजारों में भारत का नाम शीर्ष पर रहा। श्रीलंका में पिछले वर्ष 14,87,000 परिटक आए जिन में 20 प्रतिशक भारत से थे। 2023 में श्रीलंका में कुल 3,00,000 भारतिये परिटक पहुंचे। श्रीलंका की अर्थ विवस्था में विदेशी मुद्रा अर्जित करने में परिटन शेतर की महित्वपून भूमिका है। भारत और श्रीलंका के बीच विमान सेवाओं के मामले में भी वृद्धी हुई है। एशियाई ओलम्पिक क्वालिफायर राइफल और पिस्टल निशानेबाजी प्रतियोगिता दो शूने दो चार में आज इंडोनेशिया की राजधानी जकारता में भारतिये निशानेबाजों ने पुरुशों की 10 मीटर एयर पिस्क्टल टीम्स परधा में स्वन पदक हास वरुन तोमर और अरजुन सिंह चीमा वेक्तिगत्स परधा के फाइनल में भी पहुँच के हैं। अधिकारियों ने कहा कि देश में संक्रमन के मामले बढ़ने और जेन वन सब वेरियंट के मामलों की पुष्टी होने के बावजूत ततकाल चिंता की कोई बात नहीं है। वहाँ अभी बर्फबारी नहीं हो रही है। जम्मू काश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश जैसे पहाडी राजों में बर्फन के बराबर ही दिख रही है। पहाडी राजों में सनोफाल नहीं होने से परिटक भी निराश ही नजर आ रहे है। आप सुन रहे थे समाचार एजनसी ऑफ इंडिया की साई न्यूज की समाचार श्रिंखला में सोमार आठ, दो हजार चॉबीस का राष्ट्रिय ओडियो बुलेटिन। मंगलवार 9, जम्वरी दो हजार चॉबीस को एक बार फिर हम ओडियो बुलेटिन लेकर हाजर होंगे। इसके साथ ही साई न्यूज में ज्वलंत विश्यों पर लिम्टी की लालटेन रोजाना सुबह साथ बजे देखना न भूलें। यदि आपको ये ओडियो बुलेटिन पसंद आ रहे हों तो आप इन्हें लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें। अभी आपसे अनुम्ती लेते हैं। जे हिंद। झालट भूलेख जरुटी अनुम्ती लिवाँ में। अफ। झाल झाल